तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ कौन सा डीबीटी या तो npci link है या तो नहीं, या तो दोस्तों कौन सा Bank account link है, ए टू जेड इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों सरकारी स्कीम का जो भी पैसा मिलता है वो डीबीटी के थ्रू या तो npci link bank खाता में पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। ऐसे में दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे जो भी हैं दोस्तों उनको पता नहीं चलता है कि कौन सा बैंक खाता में उनका पैसा आएगा। इस वीडियो में आपको ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं, कैसे आपको चेक करना है सब कुछ बताऊंगा, बस आपको वीडियो को आखिर तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ऐसा ही नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल के गूगल क्रोम ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों सर्च वाला ऑप्शन आ गया है, तो सर्च वाला ऑप्शन पे आपको लिख देना है my Aadhaar dot U I D A dot G O V dot in. दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट से ही आप चेक कर सकते हो आपका डीबीटी या तो npci link है या तो नहीं, या तो कौन सा बैंक लिंक है। उसके लिए इस पोर्टल पर आ जाना है। उस, उसके बाद दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। जैसे यहाँ पे दोस्तों आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन आता है लॉगिन का, तो लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पर जैसा ही क्लिक करोगे तो आपको इस टाइप से अगला पेज खुल के आ जाएगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पे इंटर आधार बोल रहा है, तो यहाँ पे अपना आधार नंबर को डाल देना है। फिर यही वाला कैप्चर कोड को सेम टू सेम यहाँ पे भरना है। फिर सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। फिर लॉगिन बटन पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। तो चलिए मैं फटाफट से लॉगिन कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख तो ओटीपी जनरेटेड सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि मेरे आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी सेंड कर दिया गया है। तो उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप कर देना है, फिर लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ओटीपी पर भी आ गया है, जैसे यहाँ पे दोस्तों तो ओटीपी को यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन बटन दिख रहा है, तो लॉगिन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे लॉगिन बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो मैं आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे लॉगिन हो जाऊँगा। तो इस टाइप से आपको भी प्रोसेस कर लेना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है, जैसे यहाँ पे देखते हो बैंक सीडिंग स्टेटस लिखा हुआ है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे दोस्तों जैसा ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे साफ साफ आपका दोस्तों npci या तो डीबीटी जो भी बैंक लिंक है उसका यहाँ पे लिस्ट खुल के आ जाएगा। जैसे यहाँ पे दोस्तों बैंक का नाम दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ आपके आधार कार्ड में जो भी डीबीटी या तो npci लिंक है जो भी बैंक खाता वो दोस्तों यहाँ पे साफ साफ आपको दिख जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका डीबीटी स्टेटस एक्टिव होना चाहिए ताकि दोस्तों आपका जो भी Bank account link दिखाया गया यहाँ पे तो उसी Bank account में सरकारी वाला पैसा जो भी सरकार की तरफ से भेजा जाएगा वो डायरेक्टली आपके यहाँ पर जो भी बैंक खाता दिखाएगा उसी बैंक खाता में पैसा आ जाएगा। जैसे कि सरकारी स्कीम जो भी मिलता है और स्कॉलरशिप वगैरह भी सब कुछ यहाँ पर जो भी Bank account दिखाएगा तो उसी Bank account में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से आप चेक कर सकते हो कि आपके बैंक खाता डीबीटी से लिंक है या तो नहीं। I hope दोस्तों अगर मेरे द्वारा बताए गए थोड़े से भी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो इसी टाइप से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।